नमस्कार, LEARNING mantra की ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। rajaniti vigyan के practice संख्या तीन में आज हम उन तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। हमारा आज का पहला सवाल है, टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिबर्टी का लेखक कौन है? आपके विकल्प हैं A J S Mill, B Isa Berlin, C Laski और डी मैकफर्सन। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या बी यानी कि ईसा बर्लिन इसका सही जवाब होगा। ईसा बर्लिन ने अपनी चर्चित कृति टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिबर्टी यानी कि स्वतंत्रता की दो संकल्पनाएं, इस पुस्तक के अंतर्गत ये तर्क दिया है कि राज्य केवल व्यक्ति की नकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा कर सकता है, सकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा करना राज्य के कार्य क्षेत्र में नहीं आता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दो, social principles and the democratic state किताब किसने लिखा था? आपके विकल्प हैं ए बैन और Peters, B C E M Joad, C है बार्कर, डी है हॉकिंग। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि बैन और पीटर्स ने इस किताब को लिखा था जिसका नाम था social principles and the democratic state और इसे 1975 में प्रकाशित किया गया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर तीन, किसने कहा कि सार्वभौम वयस्क मताधिकार वास्तव में सार्वभौम नहीं है? आपके विकल्प हैं A G D H Cole, B G B Shaw, C G W F Hegel और डी है गिलक्राइस्ट। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या डी यानी कि गिलक्राइस्ट इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर चार, निवेश निर्गत सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? आपके विकल्प हैं A Peter Merkl, B Robert Dahl, C David Easton और डी है डेविड एप्टर। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या सी यानी कि डेविड ईस्टन। ईस्टन के अनुसार राजनीतिक प्रणाली को सामाजिक जीवन से मांग और समर्थन यानी कि डिमांड्स एंड सपोर्ट्स आगत के रूप में प्राप्त होते हैं और यह प्रणाली नीतियां और निर्णय बना बनाकर उन्हें निर्गत के रूप में पर्यावरण की ओर प्रवाहित करती हैं। यही नीतियां और निर्णय आधिकारिक आवंटन का आधार बनते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर पाँच, अर्थशास्त्र का लेखक कौन था? बहुत ही आसान सवाल है। आपके विकल्प हैं A Kautilya, B Adam Smith, C Patanjali और डी माल्थस। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि कौटिल्य। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सचिवों की समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो सचिवों की समिति का अध्यक्ष होता है, आपके विकल्प हैं ए प्रधानमंत्री, बी मंत्रिमंडलीय सचिव, सी गृह सचिव और डी है प्रतिरक्षा सचिव। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या बी यानी कि मंत्रिमंडलीय सचिव। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सेवन, हॉब्स की पुस्तक को किसने जलाया था? आपके विकल्प हैं A Clarendon, B Palmerston, C Digby और डी क्रैब। आपका सही जवाब इसमें होगा विकल्प संख्या ए यानी कि क्लैरेंडन ने। हॉब्स के ग्रंथ जिसका नाम था लेवियाथन और लेवियाथन की बहुत ज़्यादा आलोचना की गई, उसके संबंध में क्लैरेंडन ने उग्र विरोध यानी कि सबसे ज़्यादा विरोध करते हुए कहा कि हॉब्स की पुस्तक जला देना चाहिए। मैंने कभी ऐसी पुस्तक नहीं पढ़ी जिसमें राजद्रोह, विश्वासघात और धर्मद्रोह इतनी अधिक मात्रा में विद्यमान हो। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर आठ, राजनीति शक्ति के लिए संघर्ष है, यह स्टेटमेंट किसका है? आपके विकल्प हैं A Morgenthau, B Quincy Wright, C Sprout और डी है थॉमसन। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि मार्गेनथाउ। मार्गेनथाउ के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राष्ट्र शक्ति से तात्पर्य प्रायः राजनीतिक शक्ति से लिया जाता है। जन सामान्य की दृष्टि में राष्ट्र शक्ति समस्त जनता की सामूहिक शक्ति है, परंतु वास्तव में यह राज्य के उन अधिकारों और सत्ताधारियों में केंद्रित रहती है जो उस देश का शासन चलाते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर नौ, विधि के शासन का सिद्धांत किसने दिया था? आपके विकल्प हैं A A V Dicey, B Laski, C Austin और डी मैकाइवर। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि ए वी डाइसी ने विधि के शासन का सिद्धांत दिया था। विख्यात ब्रिटिश न्यायवेत्ता ए वी डाइसी ने अपनी विख्यात कृति जिसका नाम था introduction to the study of the law of the constitution यानी कि संविधान के कानून की रूपरेखा, इसके अंतर्गत इन्होंने इंग्लैंड के संविधान को विधि के शासन की संज्ञा दिया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर दस, खोखली स्वतंत्रता का मसीहा किसे कहा जाता है? आपके विकल्प हैं A Bentham, B J S Mill, C Laski और डी मैकाइवर। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या बी यानी कि जे एस मिल इसका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पर आपको बता दें कि प्रोफेसर बार्कर ने कहा था कि मिल एक खोखली स्वाधीनता और काल्पनिक व्यक्ति का प्रतिपादन करने वाला पैगंबर था। उसके पास अधिकारों के संबंध में कोई भी दर्शन नहीं था।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किसने कहा कि राजनीति विज्ञान और कला दोनों है? आपके विकल्प हैं A Lasswell, B Kaplan, C Michael Curtis और डी त्रितस्के। सही जवाब है विकल्प संख्या ए यानी कि लॉसवेल। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से प्रथम आधुनिक विचारक कौन था? आपके विकल्प हैं ए प्लेटो, बी अरस्तु, सी एक्विनॉक्स और डी है मैकियावली। सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या डी यानी कि मैकियावली। मैक्सी ने मैकियावली को सबसे पहला आधुनिक राजनीतिक चिंतक कहकर पुकारा है और डनिंग के अनुसार प्रिंस, जो कि मैकियावली की पुस्तक का नाम है, प्रिंस सबसे पहली महान रचना है जिसमें मध्ययुगीन चिंतन प्रणाली का परित्याग किया गया है। और गैटेल के शब्दों में अगर देखा जाए तो उन्होंने कहा था कि मैकियावली आधुनिक राजदर्शन का जनक था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर तेरह, किसने कहा कि राजनीति मूल्यों का वैध निर्धारण है? आपके विकल्प हैं A Easton, B Samuel Johnson, C Machiavelli और डी लॉर्ड एक्टन। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि ईस्टन। ईस्टन ने अपनी किताब जिसका नाम था political system and inquiry into the state of political science, यानी कि हिंदी में इसका मतलब समझेंगे तो राजनीतिक प्रणाली, rajaniti vigyan की दशा का अन्वेषण, इसका प्रकाशन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में। और इसी किताब के अंतर्गत यह स्पष्ट किया गया कि राजनीति का सरोकार मूल्यों के आधिकारिक आवंटन से होता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर चौदह, इसमें पूछा गया है वर्साय की संधि का संबंध किससे है? आपके विकल्प हैं ए कोरिया का संकट, बी है प्रथम विश्व युद्ध, सी अफगानिस्तान का संकट और डी है द्वितीय विश्व युद्ध। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या बी यानी कि प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात 1919 में फ्रांस ने प्रतिशोध के रूप में पेरिस के उसी स्थान जिसका नाम वर्साय था, उसी स्थान पर जर्मनी को शांति संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लोकल ऑल लोकल और रीजनल गवर्नमेंट इस किताब को किसने लिखा था? आपके विकल्प हैं A G D H Cole, B Carl Friedrich, C MacIver और डी गांधी। सही जवाब इसमें हो जाएगा आपका विकल्प संख्या B Carl Friedrich. Question number सोलह में है, निम्नलिखित में से किसको मध्यकालीन अरस्तु कहा जाता है, यानी कि किसे मध्यकाल का अरस्तु कहते हैं? आपके विकल्प हैं ए संत Augustine, B Saint Thomas Aquinas, C Marsilio of Padua और डी है जॉन सैलिसबरी। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या बी, यानी कि सेंट थॉमस एक्विनॉक्स। मैक्सी ने कहा था कि एक्विनास मध्य युग का स्वर्गीय अरस्तु है। अपने अध्ययन काल में सर्वप्रथम संत थॉमस का अरस्तु के ग्रंथों से परिचय हुआ। अल्बर्ट महान के शिष्य के रूप में उसने अरस्तु का अध्ययन किया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सत्रह, पार्लियामेंट नाम की पुस्तक को किसने लिखा था? विकल्प है A Jennings, B Strong, C Jenks और डी है कोरी। तो सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या ए, यानी कि जेनिंग्स। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर अठारह, विधि शासन की सर्वाधिक स्पष्ट व्यवस्था दी गई है किसके द्वारा? आपके विकल्प हैं ए जॉर्ज वॉशिंगटन द्वारा, बी जीन बोंदा द्वारा, सी आइवर जेनिंग्स द्वारा और डी है ए वी डाइसी द्वारा। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी, यानी कि ए वी डाइसी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 19 और क्वेश्चन नंबर 19 में आपसे पूछा गया है नाटो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो नाटो की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में, यानी कि इस सवाल का विकल्प संख्या बी सही हो जाएगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 20, चर्चिल ने किस स्थान पर शीत युद्ध पर भाषण दिया था? आपके विकल्प हैं A London, B Fulton, C Paris और डी है बर्लिन। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या बी, यानी कि फुल्टन। इसमें अगर समझें तो ग्रेट ब्रिटेन के युद्धकालीन प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल, जो अब विपक्ष के नेता थे, उन्होंने 5 मार्च 1946 को अमेरिका के मिसूरी राज्य के फुल्टन नगर में राष्ट्रपति ट्रूमैन की उपस्थिति में एक महत्वपूर्ण भाषण दिया। अनेक सोवियत नेताओं के बाद में कहा कि चर्चिल का फुल्टन भाषण एक प्रकार से सिद्ध शीत युद्ध की घोषणा सिद्ध हुआ था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 21, अमेरिका के किस राष्ट्रपति ने स्टार वॉर्स कार्यक्रम प्रायोजित किया था? आपके विकल्प हैं A Nixon, B Kennedy, C Reagan और डी बुश। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या ए, यानी कि निक्सन इसका सही जवाब होगा।
अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 22, संयुक्त राष्ट्र वित्तीय सहायता प्राप्त करता है, यानी कि यूएनओ राष्ट्र जो है वो वित्तीय सहायता कहाँ से प्राप्त करता है? आपके विकल्प हैं ए सदस्य राष्ट्रों से, बी स्विट्जरलैंड से, सी रूस से या फिर डी अमेरिका से। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा सदस्य राष्ट्रों से प्राप्त करता है, विकल्प संख्या ए इसमें सही हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 23, जिसमें पूछा गया है कि वर्तमान समय में नाटो के कितने सदस्य देश हैं? आपके विकल्प हैं ए 26, बी 15, सी 18 और डी 12, लेकिन इसमें से कोई भी विकल्प आपका सही नहीं है। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा 30। नाटो के वर्तमान में कितने सदस्य देश हैं, अगर ये सवाल आपसे पूछा जाता है तो वर्तमान में 30 सदस्य इसके, 30 देश इसके सदस्य हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 24, बीसवां सार्क सम्मेलन का मेजबान देश कौन है? आपके विकल्प हैं A Bangladesh, B Bharat, C Pakistan और डी नेपाल। आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या सी पाकिस्तान। अगला सवाल है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जजों की संख्या कितनी है? आपके विकल्प हैं ए पंद्रह, बी दस, सी ग्यारह और डी चौदह। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि पंद्रह। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं जो कि पंद्रह अलग-अलग देशों के निवासी होते हैं। ये पंद्रह विख्यात न्यायविद सुरक्षा परिषद और महासभा द्वारा पृथक मतदान से चुने जाते हैं। न्यायाधीशों का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। ये आप विशेष रूप में याद रखिएगा कि इनका जो कार्यकाल होता है वो नौ साल के लिए होता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 26, संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव कौन है? आपके विकल्प है A Trygve Lie, B Kofi Annan, C V Thant और डी है एंटोनियो गुटेरस। तो आपका सही जवाब होगा विकल्प संख्या डी एंटोनियो गुटेरस। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 27, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का केंद्र बिंदु है। आपके विकल्प हैं ए संघर्ष, बी शक्ति, सी राष्ट्रीय हित और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या सी यानी कि राष्ट्रीय हित। राष्ट्रीय हित अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मूल आधार है। राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति के लिए अनेक साधन अपनाए जाते हैं। मार्गेनथाउ ने कहा था कि राष्ट्रीय हितों की व्याख्या शक्ति के संदर्भ में ही की जा सकती है।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 28, भारत ने गुट निरपेक्ष आंदोलन शुरू किया था। आपके विकल्प हैं ए 1961, बी 1954, सी 1973 और डी 1978। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या बी यानी कि 1954। गुट निरपेक्ष की जिस नीति का प्रतिपादन भारत ने किया था उसे धीरे-धीरे उन अधिकांश देशों ने अपना लिया जो उपनिवेशवाद उन्मूलन के बाद तृतीय विश्व के देश कहलाए थे। इस अवधारणा में विश्वास करने वाले देशों ने मिलकर 1961 में गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना की। इसकी औपचारिक स्थापना 25 गुट निरपेक्ष देशों ने बेलग्रेड सम्मेलन में किया था और इस सम्मेलन का आयोजन भारत, मिस्र और युगोस्लाविया ने मिलकर किया था। नेहरू, नासिर और टीटो इस आंदोलन के प्रवर्तक माने जाते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 29, कौटिल्य के अनुसार त्रिवर्ग में कौन शामिल है? आपके विकल्प हैं ए अर्थ काम धर्म, बी अर्थ काम मोक्ष, सी धर्म अर्थ मोक्ष और डी है अर्थ धर्म मोक्ष। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी यानी कि अर्थ धर्म और मोक्ष। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय लोक प्रशासन संस्थान कहाँ पर स्थित है? आपके विकल्प हैं A Delhi, B Chennai, C Kolkata और डी मुंबई। तो आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या ए यानी कि दिल्ली। तो ये था 30 वो महत्वपूर्ण सवाल जो आपकी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। अगले वीडियो में हमारी आपकी फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।